दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार। ये देखिए Maharashtra में इस समय महाआघाड़ी गठबंधन में आपसी जबरदस्त मतभेद हैं। उधर नाना पटोले बनना चाहते हैं चीफ मिनिस्टर, उद्धव ठाकरे के लिए लोग लगे हुए हैं और वास्तव में उद्धव ठाकरे चीफ मिनिस्टर नहीं बनना चाहते हैं, परंतु संजय राउत जानबूझ के उनका नाम चला करके अपने को सेव कर रहे हैं, अपने को सेव कर रहे हैं उनका नाम चला करके। उसकी वजह है कि संजय राउत ये नहीं चाहते हैं कि भाजपा और उद्धव ठाकरे एक साथ मिलें। हकीकत ये, आप देखिए संजय राउत उद्धव ठाकरे जी की मीटिंग हुई, उस पर ऐसी कोई भी कुछ भी डिसाइड नहीं हुआ। ये हुआ कि बाद में इस पे डिसाइड किया जाएगा। संजय राउत ने आज मीडिया से चर्चा करते हुए कहा, मुख्यमंत्री पद के चेहरे के बिना चुनाव का सामना करना खतरा है। ये सिर्फ अपना नंबर बढ़ाने के लिए कर रहे हैं, क्योंकि संजय राउत का ये है कि अगर उद्धव ठाकरे जी मना कर देते हैं तो हमको आगे कर देंगे। ये है कहानी। Maharashtra ने महाविकास अघाड़ी के मुख्यमंत्री के रूप में <clears throat> उद्धव ठाकरे का काम देखा है। कई घटक दलों ने उद्धव ठाकरे को वोट दिया है। बेशक तीनों दलों के पास एक साथ ताकत थी, लेकिन बिना किसी चेहरे के सरकार काम नहीं करेगी। ये भी इन्होंने कहा है कि बगैर किसी चेहरे के, मतलब इनका ये है कि पहले बना दिया जाए और अगर कोई दूसरे को चीफ मिनिस्टर बनाया जाएगा तो इनको स्वीकार नहीं है। ताजुब यह है कि स्वीकार नहीं है। अगर एनसीपी से बनाया जाता तो शिवसेना को स्वीकार नहीं है और अगर Congress से बनाया जाता तो स्वीकार नहीं। हकीकत है ये शिवसेना यूबीटी अपने उसको चाह रहे हैं और ख़ासतौर से संजय राउत सबसे ज़्यादा इंटरेस्टेड है। अब देखिए जो बैठक हुई थी इस पे भी ऐसा कुछ नहीं है। संजय राउत अपने आप एकाएक आज जागे और एकदम से बोलने लगे, उसके पीछे बिना भी आपको बतला रहा हूँ क्या है। देखिए आपको बतला दें, उद्धव ठाकरे और आज सुबह आज मीटिंग हुई है उद्धव ठाकरे की BJP के एक वरिष्ठ लीडर के साथ, और बैठने के बैठक के बाद में लिफ्ट में फडणवीस जी थे। लिफ्ट में भी ये लोग एक साथ एक साथ निकले। निकलने के बाद बैठक कक्ष से फिर वहाँ पे एक पर एक बात हुई है एक रूम में विधान भवन में उद्धव ठाकरे और फडणवीस पे। उसके बाद एक साथ ये लोग निकले, लिफ्ट में एक साथ गए, लिफ्ट में एक साथ रहे। लिफ्ट बीच में काफ़ी देर तक स्थिर रही और ये लोग बाहर निकले काफ़ी लगभग छः मिनट बाद। उसके बाद बाहर आए, फिर एक जगह गए। ये सब जब इनको मालूम हुआ, इसके पहले आपको बतला दें उद्धव ठाकरे और BJP एक होना चाहती है। उद्धव ठाकरे ग्रुप का पहले भी था कि अगर मान लीजिए मोदी जी की 400 आ जाती है सीटें इलेक्शन बोर्ड काउंटिंग के पहले, तो मोदी जी के लिए सोचेंगे या कोई रास्ता बीच का निकालेंगे। उद्धव ठाकरे का ये भी कहना है कि बाल ठाकरे जी से और BJP की बहुत पटती थी, बहुत सम्मान BJP करती थी, परंतु ये सब आपसी मनमुटाव की वजह से और कम्युनिकेशन सही नहीं हुआ, लोगों ने बीच में गड़बड़ी की। ये BJP का ही मानना था, ये उनका भी। इसमें सबसे ज़्यादा खतरा संजय राउत को लग रहा। ये आपको बताना है, परसों भी इन लोगों की मुलाकात हुई है, उसकी कंफर्म सूचना मिली। आज ये रूम में एक साथ, एक साथ लिफ्ट में काफ़ी देर तक बात हुई, रूम में अकेले अकेला बात हुई। कल रात को भी इनका प्रतिनिधि एक इनके यहाँ गया और उनके यहाँ गया, बातचीत हुई। परसों इसके पहले भी बातचीत हुई। उद्धव ठाकरे गुट जो है वो BJP के साथ अगला चुनाव लड़ना चाहता, परंतु संजय राउत एक योजनाबद्ध तरीके से शिवसेना पे एंट्री कराई गई थी ताकि ये इन लोगों को एक ना होने देना BJP का। सबसे इसी के बाद ये संजय राउत जी तुरंत फटाफट बयान देने लगे, मोदी की बुराई की, परेड़कर जी की बुराई करने लगे। उस पर एक इनकी राजनीतिक सोच है। इनको चूंकि बैकिंग इंडी गठबंधन व तमाम ऐसे लोगों से हैं जो केंद्र सरकार विरोधी व खास तौर से देश की एकता के विरोधी हैं। अब देखिए विजय वडेट्टीवार ने क्या का बताया है कि महाविकास अघाड़ी की बैठक में जो फार्मूला तय होगा वही अंतिम होगा, वह बैठक नहीं हुई है, जल्द ही यह बैठक होगी। सीट आवंटन, मुख्यमंत्री पद का चेहरा जैसी चीज़ों पर चर्चा होगी, मैं नहीं करूंगा। और ये भी उन्होंने वडेट्टीवार ने कह दिया, मैं इस टॉपिक पे कुछ भी नहीं कह सकता हूँ किसी मुख्यमंत्री को नहीं। खास तौर से उन्होंने एक बहुत कर, करारा आप समझ लीजिए इनको जवाब दिया है कि एक प्रकार से उन्होंने ये कह दिया कि मतलब मेरी हैसियत नहीं है कि मैं इसके लिए कुछ कहूँ या मैं मुख्यमंत्री को। उन्होंने इनको दिया है राउत को कि तुम्हारी हैसियत नहीं है कि तुम इस तरह से बोलो कि तीन दलों का गठबंधन है। उन्होंने ये भी कहा है वडेट्टीवार जी ने कि मैं नहीं करूँगा, व्यक्तिगत रूप से कुछ भी कहें, यह उस बैठक में तय किया जाएगा और महाविकास अघाड़ी तय करेगी। उन्होंने कहा महाविकास अधिकारी ये व्यक्तिगत रूप में कुछ भी कह रहे हैं, इनको मतलब अधिकार नहीं, स्पष्ट रूप से संजय राउत के लिए। आज संजय राउत जी ने ओवर क्रॉस करने की कोशिश की, इनको उसी वक्त लोगों ने इनको वैसा ही जवाब भी दिया है। अब देखिए उद्धव ठाकरे का जो है, उद्धव ठाकरे पहले से और आदित्य ठाकरे का भी ये मानना था कि बड़े गलत ढंग से दोनों के विचार एक, दोनों के वो, और अगर उद्धव ठाकरे के गुट को ये मुख्यमंत्री पद को स्वीकार नहीं करेंगे तो उद्धव ठाकरे उनके साथ लड़ने को तैयार नहीं हुए। अब आई बात BJP से क्या बात चल रही, BJP ने स्पष्ट कर दिया उद्धव ठाकरे जी से कि हम वहाँ पर चाहते हैं कि दोनों दल एक रहें, शिवसेना का एक गुट हमारे साथ भी है, वो आपसे बहुमत में, BJP ने ये भी कह दिया और साथ में परुलकर ने भी ये कह दिया है और एकनाथ शिंदे ने भी कि हमारी रेटिंग ज़्यादा, वास्तव में शिवसेना और एकनाथ शिंदे की रेटिंग ज़्यादा है इस शिवसेना से। मुख्यमंत्री पे स्पष्ट रूप से BJP ने कह दिया कि उद्धव जी का मैंने उस समय विरोध किया था, अभी भी हम उनको नहीं चाहेंगे। ये संभव है कि बीच से कोई रास्ते निकल सकते हैं कि आदित्य ठाकरे को या इनके उससे एक केंद्र में मंत्री बनाया जा सकता है शिवसेना का, और प्रदेश में मुख्य पद उप मुख्यमंत्री पद आदित्य ठाकरे को निश्चित तौर पे दिया जा सकता है, मगर शर्त यह है कि संजय राउत को बाइकाट किया जाए। संजय राउत अपने को बचाने के लिए ऐसा कर रहे हैं। अब देखिए, संजय राउत के लिए भी कहा जाता है कि हिटमैन है ये, उनको हिटमैन कहा जाता है। जैसे delhi में केजरीवाल को कहा जाता है, ऐसे हिटमैन इन्हें माना जाता है, क्योंकि हर जगह ये भी लोगों का कहना है कि एनसीपी के टूटने की वजह जो थे वो कतई Sharad Pawar नहीं थे, वास्तव में ये थे। शिवसेना टूटने की बजाय Uddhav Thackeray से आप समझ लीजिए आंख मिलाने की एकनाथ शिंदे की हिम्मत नहीं थी, ना ही जबान लड़ाने की, परंतु वो इनको बर्दाश्त नहीं करते थे। टूटन की वजह ये रही, ये बात एकनाथ शिंदे ने जो एमएलए टूटे थे उन्होंने कहा था मेरी आंख उठाने की भी हिम्मत नहीं है, परंतु इनकी, इनसे इनके खिलाफ थे सब लोग। अब आप देखिए मुख्यमंत्री के बाद का विषय, ये संजय राउत है, मेन चेहरा संजय राउत। ये ना वहाँ के पब्लिक लीडर हैं संजय राउत, ना ही वहाँ के कोई बड़े लीडर हैं। ये सिर्फ आपको बता रहे हैं कि वहाँ पे मातोश्री के उसमें जाना और Uddhav Thackeray तक बस इनकी जो है, इनकी पहुँच जो है Uddhav Thackeray तक है। अब देखिए मुख्यमंत्री के बाद का विषय, विधानसभा विपक्ष के नेता अंबादास दानवे ने रा-, संजय राउत के बयान पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा है, मतलब विधानसभा विपक्ष के नेता ने भी कह दिया कि हमारा उद्देश्य उन्हें महायुति को हराना है। मुझे लगता है कि मुख्यमंत्री तो बात की बात है, मतलब Uddhav Thackeray के लिए और संजय राउत के लिए खास तौर से कहना, Uddhav Thackeray समूह के नेता ने भी यही कहा है, Congress नेता बाला साहेब थोराट ने कहा है, जिनके चेहरे का मतलब है कि हम आज एक साथ हैं, यह महत्वपूर्ण है कि हम एक साथ लड़ने और जीतने जा रहे हैं। उन्होंने स्पष्ट कह दिया, संजय राउत की बात को नकार दिया और साथ में यह है कि ये गलत है और नेता का कहीं कोई बात नहीं हुई, ये ओवर अपने आप ये इस तरह के बयान जारी कर रहे हैं संजय राउत।
अब देखिए वहीं BJP ने क्या किया, सबसे चौंकाने वाला आज काम किया कि जो लोग अनशन में बैठे थे आरक्षण के नाम पे, उनको BJP ने, सरकार ने जा करके उनका अनशन तोड़वा दिया, जूस पिला करके, और यह आश्वासन दे दिया कि ट्रम्प का इक्का मार दिया BJP ने कि ओबीसी आरक्षण के लिए BJP ने आश्वासन दे दिया और 29 तारीख को सर्वदलीय मीटिंग बना ली। ये सुनते ही संजय राउत की ज़मीन खसक गई और संजय राउत ने इसलिए बयान दिया। देखिए, ओबीसी आरक्षण को लेकर अहम खबर, सरकार ने इसी तारीख को मुंबई में सर्वदलीय बैठक बुलाई है। 29 तारीख को राज्य सरकार की प्रतिनिधिमंडल यह आश्वासन देकर हेग की भूख हड़ताल वापस लेंगे, सफल रहा है, वापस ले ली है और आंदोलन का सफल रहा और किसी तरह का कोई नुकसान नहीं हुआ। इसी पृष्ठभूमि में राज्य सरकार की ओर से ओबीसी समुदाय की मांगों को लेकर 29 जून को सर्वदलीय नेताओं की बैठक बुलाई गई। वहीं आपको बताना है, छगन भुजबल ने स्पष्ट कर दिया है कि उन्होंने महायुत उनकी महाआघाड़ी पार्टी का विरोध किया। संभावना नाना पटोले, छगन भुजबल, तमाम लोग भाजपा को सपोर्ट करें। ये भी संभावना व्यक्त की जा रही निश्चित कि Sharad Pawar गुट से ये है कि सुप्रिया सुले को अगर ये केंद्र में मंत्री बना दें और वहाँ पर वहाँ अक्टूबर में चुनाव होंगे हरियाणा में और Maharashtra में, तो एनसीपी के एक दो लोगों को वो वहाँ पे मंत्री पद में ओबलाइज कर लें तो एनसीपी भी इनके साथ आ सकती। कुल मिलाकर के जो स्थितियाँ हैं वो बहुत साफ हैं कि Maharashtra में पाला पलट गया है और Maharashtra में संजय राउत की राजनीति खत्म हो गई है, खत्म हो गई। आज इन्होंने इसलिए मोदी की बुराई कर दी, जबकि जब ये मिले इसीलिए मोदी की बुराई की, परेड़कर के कहा और कहा परेड़कर के जांच कराओ, जबकि Uddhav Thackeray ऐसा नहीं कह रहे। तो कुल मिलाकर के आपको बताना है संजय राउत की ये एक आप एक सीन भी देख लीजिए जिसमें साफ है। ये देखिए संजय राउत जी का दरवाजे बंद, देख रहे हैं आप संजय राउत जी खड़े, दरवाजे बंद। और वो दिन दूर नहीं है जब इनके राजनीतिक दरवाजे भी बंद हो रहे हैं। किसी भी कीमत में इनको दोबारा सदन में आने का मौका नहीं मिलेगा। संजय राउत ने संजय राउत ने ने Arvind kejriwal मामले पर सरकार को घेरा, बोले राष्ट्रपति मुर्मू भी हैं तानाशाह। बताइए, राष्ट्रपति मुर्मू को तानाशाह कह दिया। ये बहुत साफ है कि Uddhav Thackeray की इमेज खराब कर रहे हैं और इनका इरादा कुछ और, ये इनकी खिसियाहट बोल रही है कि राष्ट्रपति भी हैं तानाशाह और सरकार भी जिम्मेदार है। आपातकाल से भी ऊपर तानाशाही हो गई है। आपातकाल का कभी विरोध बाल ठाकरे ने किया था। बाल ठाकरे ने स्पष्ट रूप से कहा था, दो नेता कुछ भी हो, उनका ये रिकॉर्ड हमेशा याद किया जाता, शेख अब्दुल्ला। और इन्होंने कहा था इंदिरा जी बहुत कड़वी दवा हो गई है, अब बंद कर दो। एक चुटकुला भी उन्होंने सुनाया था कि जिस समय कड़वी दवा कोई वैद्य देता है तो उस वैद्य को बदल दिया जाता है, बदल दिया। और इसके बाद आपातकाल में जब इंदिरा जी मिलने गई थी तो ठाकरे जी ने मिलने से मना कर दिया था। और ये आपातकाल का विरोध कर रहे हैं, कह रहे हैं आपातकाल से भी ऊपर तानाशाही हो गई। ये बहुत साफ है, शिवसेना की थीम से बाहर जाना ये आपसी वो है, चूंकि इनके रुखसत के दिन आ गए हैं। दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार।